Hello everyone, AZAD HIGH SCHOOL की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी कक्षा छठी की हिंदी व्याकरण का पाठ छः, जिसका नाम है सर्वनाम। तो चलो समझे कि सर्वनाम क्या है। देखो यहाँ पे एक चित्र दिया गया है, दो लड़कियां हैं, आपस में बातचीत कर रही हैं। चलो पढ़ते हैं अब। सुलेखा और मीनाक्षी एक दूसरे से कई दिनों बाद मिले। वे आपस में बातें करने लगी। सुलेखा, मीनाक्षी तुम कैसी हो? मीनाक्षी, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? सुलेखा, मैं भी अच्छी हूँ। तुम्हारा कुत्ता रॉकी आज कहाँ है? मीनाक्षी, वह आज घर पर है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है। सुलेखा, ओ उसका ध्यान रखना। अब जरा देखें कि सुलेखा, मीनाक्षी और रॉकी संज्ञा शब्दों के लिए किन किन शब्दों का प्रयोग हुआ। मीनाक्षी के लिए तुम, मैं, तुम्हारा, सुलेखा के लिए तुम, रॉकी के लिए वह, उसकी, उसका। संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। ये है सर्वनाम की परिभाषा। आगे है सर्वनाम के भेद। सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं: पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। सबसे पहले पढ़ेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम। मैं पहाड़ पर चढ़ रहा हूँ, ये हो गया बोलने वाला। तुम भी आ जाओ, ये सुनने वाला। वह भी चढ़ाई करेगा, किसी अन्य के लिए। बोलने वाले, सुनने वाले और किसी अन्य व्यक्ति के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तुम, वह, मैंने, तुमने, उसने आदि। आगे चलिए, दूसरा है प्रश्नवाचक सर्वनाम। बहन जी क्या चाहिए? ये बैंगन कैसे दिए? आपके साथ कौन है? प्रश्न पूछने के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन, क्या, किसे, किसने, किसका आदि। आगे चलिए, तीसरा निश्चयवाचक सर्वनाम। अरे यह तो मेरी पेंसिल है, तुम्हारी पेंसिल वह है। देखो ये मेरी किताबें हैं। किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह, वह, वे, ये आदि। अगला है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। माँ कोई आया है, उसे कुछ चाहिए। किसी अनिश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कोई, कुछ आदि। अगला है संबंधवाचक सर्वनाम। जो मेहनत करेगा वह सफल होगा। जहाँ नदी बह रही है वहाँ एक किला था। शिक्षिका जो पढ़ा रही है, छात्र वह सुन रहे हैं। किसी संज्ञा या सर्वनाम का अन्य संज्ञा या सर्वनाम से संबंध बताने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे जो, वह, जिसने, उसने, जिसकी, उसकी आदि। अगला है निजवाचक सर्वनाम। देखो माँ, मैंने अपनी कुर्सी खुद साफ की। शाबाश बेटा, हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए। स्वयं के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे अपने आप, स्वयं, खुद आदि। आगे देखिए, ये भी जानिए, सर्वनाम शब्दों में स्त्रीलिंग पुल्लिंग का भेद नहीं होता है। क्रिया से ही लिंग का पता चलता है। जैसे पुल्लिंग में है मैं जा रहा हूँ और स्त्रीलिंग में है मैं जा रही हूँ। पुल्लिंग में आ गया वह कहाँ चला गया, स्त्रीलिंग में वह कहाँ चली गई। सर्वनाम शब्दों में भी एक वचन और बहुवचन वाले शब्द होते हैं, जैसे एक वचन में उसने कविता सुनाई, बहुवचन में उन्होंने कविताएं सुनाई। मैं सैर करने जाऊंगा, हम सैर करने जाएंगे। आगे देखिए, आदर व्यक्त करने के लिए एक वचन की जगह सर्वनाम के बहुवचन रूप का प्रयोग किया जाता है। जैसे एक वचन में वे भारत के राष्ट्रपिता हैं, बहुवचन में वे मेरी माताजी हैं। पिताजी क्या आप कहीं जा रहे थे? आगे बहुवचन में गुरुजी आए हैं। आगे देखिए, हमने जाना, क्या जाना हमने? संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं: पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। आगे चलिए, आओ जांचे, आप इसकी एक्सरसाइज आ गई। पहला है, दिए गए वाक्यों में से सर्वनाम शब्द चुनकर उसके भेद का नाम लिखो। यहाँ पे वाक्य दिए गए हैं, आगे सर्वनाम बताना है, उसके आगे उसका भेद लिखना है। क देखिए, आप भी खाइए। इसमें कौन सा सर्वनाम है? इसमें आ गया आप और भेद है पुरुषवाचक। अगला है ख, रमेश अपने आप काम करेगा। तो इसमें है सर्वनाम अपने आप और भेद है निजवाचक। अगला है यह मेरा घर है। तो इसमें सर्वनाम आ गया मेरा और इसका भेद है पुरुषवाचक। घ, जो करेगा सो भरेगा, ये सर्वनाम है। इस ये आ गया संबंधवाचक सर्वनाम। इस जो करेगा सो भरेगा, ये है, इसमें आ गया सर्वनाम जो और सो, इसमें भी दो आ गए, जो और सो, ये है संबंधवाचक सर्वनाम। अगला है दूध में कुछ गिर गया है, ये इसमें सर्वनाम है कुछ और इसका भेद है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। आगे चलिए, दिए गए सर्वनाम का प्रयोग रंगीन शब्दों के स्थान पर करते हुए वाक्य दोबारा लिखो। क, तुम भी मेरे साथ चलो, तो इसमें सर्वनाम हो गया रंगीन जो है तुम, तो इसमें आप लिखना है, आप भी मेरे साथ चलो। अगला है ख, राखी ने उसे सारी बात बताई, तो इसमें सर्वनाम हो गया उसे, तो इसकी जगह उन्हें लिखना है, राखी ने उन्हें सारी बात बताई। आगे है ग, निधि ने बताया कि वह पढ़ रही है, तो इसमें सर्वनाम है वह, उसकी जगह हमने वे लिखना है। निधि ने बताया कि वे पढ़ रहे हैं। अगला आ गया मैंने चित्र बनाया, तो इसमें सर्वनाम है मैंने, इसकी जगह हमने हमने लिखना है, हमने चित्र बनाया। आगे चलिए, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। यहाँ पे एक बॉक्स दिया गया है, उसमें शब्द दिए हैं तुम्हारी, अपना, कुछ, वे, तुम, तो इनको हमने खाली स्थान में भरना है। क देखिए, तनुज डैश पढ़ने कब बैठोगे, तो इसमें आएगा तुम, क्या आएगा इसमें तुम। तनुज तुम पढ़ने कब बैठोगे। आगे दूसरा देखिए, मैं अपना काम खुद ही कर लूँगा। अगला चलिए, कुछ लोग आ रहे हैं। उसके आगे आएगा, वे कल हवाई जहाज़ से मुंबई जाएगा। लास्ट वाला है, ये तुम्हारी किताब है। पहले में आएगा तुम, दूसरे में अपना, तीसरे में कुछ, चौथे में वे और लास्ट वाले में आएगा तुम्हारी। आगे आओ खेलें। सही सर्वनाम शब्द चुनकर अनुच्छेद पूरा करो। यहाँ पे एक चित्र दिया गया है और यहाँ पे हमने चित्र की सहायता से इस अनुच्छेद में सही सर्वनाम जो है वो लिखने हैं और इस अनुच्छेद को पूरा करने हैं। चलो पढ़ते हैं। कल की बात है, क्या आएगा इसमें आगे सर्वनाम? मैं। कल की बात है, मैं सुबह सैर करने पार्क में गई। आगे आएगा, मेरे साथ मेरी सहेली सुनंदा भी थी। हम सैर कर ही रहे थे कि अचानक हमें एक सांप दिखाई दिया। मैंने सुनंदा का हाथ पकड़ा और एक किनारे हो गई। सांप देखकर मैं डर गई थी। उसने एक डंडी उठाई और सांप को भगाने लगी। लोगों ने पूछा, क्या है? मैंने कहा, सांप है। लोगों ने समझाया कि उसे मत छेड़ो, वह अपने आप ही चला जाएगा।
उसे भगाओ मत। थोड़ी देर बाद सांप झाड़ी में खो गया। हम घर वापस आ गए।
आपस में बातचीत करो, पशुओं को मारना क्यों उचित नहीं है? उसके आगे आगे दिए गए उत्तर के प्रश्न बनाकर लिखो। उत्तर दिए गए हैं और खाली स्थान में हमने इनके प्रश्न खुद बनाने हैं। क देखिए, सहेली का नाम सुनंदा था, तो इसका प्रश्न क्या होगा? इसका प्रश्न होगा, सहेली का क्या नाम था? अगला है ख, लड़की ने एक डंडी उठाई और सांप को भगाने लगी, तो इसका प्रश्न आएगा, लड़की ने क्या उठाया और किसको भगाने लगी? अगला है, सांप झाड़ी में खो गया, तो इसका प्रश्न आएगा, सांप कहाँ खो गया? तो ये था हमारी कक्षा छठी का पाठ छः। तो अगली वीडियो में मैं आपको पाठ सात पढ़ाऊंगी, जिसका नाम है विशेषण। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर करें। Thank you.